हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, होली पर सब खाकर मीठा मीठा हो गए हैं बोर, अब बनाइए खट्टे मीठे दही बल्ले। तो अगर होली पर दही बल्ले नहीं बनाए तो क्या बनाया। तो चलिए फ्रेंड्स, दही बल्ले बनाने के लिए सबसे पहले हम दाल को भिगो कर रख दिया था हमने। ये udad ki daal है, इसको हमें पाँच से छः घंटे मैंने भिगो दिया था। अब इसको हम पानी से निकाल लेंगे और इसके अंदर हम मिक्सर में डालेंगे और इसको अच्छा सा बढ़िया सा पीस लेंगे। इसको हमें बिल्कुल बढ़िया पीसना है, एकदम पतला नहीं करना है। अगर हम पतला करेंगे तो हमारे जो दही बल्ले हैं वो बनकर तैयार नहीं होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम बनाने हैं। इसको हम इस तरीके से देख सकते हैं, आपने मैंने पूरी दाल को पीस लिया है और पीसने के बाद में इसमें हम फ्लेवर के लिए डाल देंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के अकॉर्डिंग। नमक के बगैर तो दही बल्ले अच्छे नहीं लगेंगे। और ये मैंने डाल दिया है भुना हुआ जीरा। अब इस दाल को हमें एक साइड में ही फेंटना है, सिर्फ एक राउंड ही करना है इसको एक साइड में। देखिए इस तरीके से हम करेंगे तो हमें इसी तरीके से इसको फेंटना है। तो अभी आप देख सकते हैं पूरा इसको अच्छा से मिक्स कर दिया और इस तरीके से हम इसको फेंटते रहेंगे। फेंटते फेंटते हमें इसे दस मिनट तक इसको अच्छी तरीके से फेंटना है। जब इसको हम फेंटेंगे तो एकदम बढ़िया से हमारे दही बल्ले बनकर तैयार होंगे। इस तरीके से फेंटने से क्या होगा, इसमें हवा भर जाएगी और उससे जो हमारे दही बल्ले हैं बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं दही बल्ले हमारे तैयार हैं। तो थोड़ा सा कटोरी में पानी ले लीजिए, ऑयल हमने चढ़ा दिया है, ऑयल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। फ्रेंड्स, इसको तलने के लिए आपको गैस का फ्लेम कम रखना है। अगर आप फुल गैस कर देंगे तो हमारे दही बल्ले बाहर से तो जल जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसीलिए आपको कम गैस पर, मीडियम गैस पर ही इन दही बल्लों को तलना है। तो आप देख सकते हैं मैं एक एक करके सारे दही बल्ले इसमें डाल रही हूँ। और ये देखिए, हमें जब इनको बनाएं तो थोड़ा सा पानी लगा लेते हैं हाथ के ऊपर, इससे जो क्या होगा दही बल्ले हमारे बिल्कुल हाथ पे चिपकेंगे नहीं। और आप देख सकते हैं कितने हमारे अच्छे दही बल्ले तैयार हो चुके हैं, एकदम गोल्डन। बस हमें इतना ही करना है इनको। अब इनको हमें बाहर निकाल लेंगे और इनको एक टिश्यू पेपर पे निकाल देते हैं ताकि ये जो भी एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह हो तो वो टिश्यू पेपर सोख ले। इस तरीके से सारे दही बल्लों को हम तैयार कर लेंगे। और जो फ्रेंड्स मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज खेलने वाली होली है और इस पर खाए पिए और बढ़िया से हमारी होली मनाएं और अच्छा सा एंजॉय कीजिए और दही बल्लों के साथ। तो फ्रेंड्स, recipe अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में रिलेटिव मेरे चैनल को शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, दही बल्ले हमारे तैयार हो चुके हैं, बल्ले हमारे तैयार हो चुके हैं, हम इनको साइड में निकाल देते हैं। अभी इस प्रकार से हम सारों को तैयार कर लेंगे। अभी मैंने सारे तैयार कर लिए हैं, उनको मैंने ठंडा कर लिया है। गरम गरम में हमें ये प्रोसेस नहीं करना है, बिल्कुल ठंडे होने के बाद में ही करना है। अब एक बड़ा बर्तन लेते हैं, उसमें सारे बल्लों को निकाल लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हमें थोड़ा सा गुनगुना पानी करके इनको सारे पानी के अंदर भिगो देते हैं। इनको दस मिनट तक हम इसी तरीके से भिगो कर छोड़ देंगे। दस मिनट हो चुके हैं, अब इनको हम बाहर निकाल लेंगे। अब दस मिनट बाद में देखेंगे कि जो ये हमारे बल्ले हैं एकदम वाइट कलर हो जाएगा इनका और इन्होंने से जो भी एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह है वो सारा पानी के अंदर निकल जाएगा। तो इनको इस तरीके से डुबो देते हैं सारों को। अभी दस मिनट हो चुके हैं। दस मिनट में आप देखिए बल्लों का कलर देख लीजिए और अपने साइज से डबल हो चुके हैं। और ये देखिए दबाने पर ये बिल्कुल ऐसे दबा रहे हैं और फिर वापस से वैसे ही फूल जा रहे हैं। तो इस तरीके से इनको करेंगे, फिर से इन्हें निकाल देते हैं। अभी फिर से वही गुनगुना पानी करेंगे और फिर इनको डाल देंगे। इससे जो इनका एक्स्ट्रा मॉइस्चर पानी जो ऑयल वगैरह है वो सारा निकल जाएगा और फिर से इनको दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये प्रोसेस हमें दो बार करना है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा जब भी आपको पता चलेगा, नहीं तो ये वीडियो आप स्किप कर देंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि जो हमने ये बल्ले किस तरीके से बनाए हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमने दोबारा इसको कर दिया है और उससे वापस से ढककर छोड़ देते हैं। फिर से इसको निकाल लेंगे। अभी आप देख सकते हैं इनका कलर देखिए और इनका साइज़ देखिए बिल्कुल डबल हो चुका है और बढ़िया से हमारे बनकर तैयार हो चुकी है। अब इनको हम बाहर निकाल लेते हैं और अभी आप बाहर निकालने देखेंगे पानी में बहुत सारा ऑयल वगैरह सारा रिलीज हो चुका है और इनका कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है और अपने साइज से ये डबल हो चुके हैं। अब इनको हमें निकाल कर छोड़ देंगे। अभी एक एक सीक्रेट तरीका करना है, जो अगर वो नहीं करेंगे तो उसके बगैर तो दही बल्ले बिल्कुल अधूरे हैं। तो उसे करने के लिए हमें सारों को बाहर निकाल लेते हैं और फिर आगे जो हमें प्रोसेस करनी है वो करें। तो ये देखिए उसी बर्तन के अंदर हम एक खाली कटोरी लेते हैं और एक कोयले का जगता हुआ लेते हैं, उसके ऊपर डालेंगे देसी घी और इसको इस तरीके से ढक्कन लगा के छोड़ देंगे। इससे जो खुशबू आएगी, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, बहुत ही बढ़िया हमारी जो बल्लों के अंदर है वो अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं पूरा जो हमारा ये बर्तन था ये धुएं से पूरा कवर हो चुका है। अब हमें क्या करना है, थोड़ी देर बाद में इस कटोरी को हमें बाहर निकाल लेना है और इसके अंदर वही गुनगुना सा पानी हमें फिर से डाल देना है। एक लीटर के करीब इसमें गुनगुना पानी डालेंगे और फिर उसके बाद में हमारे जो दही बल्ले हमने निकाल के बाहर रखे हैं उन दही बल्लों को इसमें डालेंगे, जिससे हमारा जो बहुत ही दही बल्लों में फ्लेवर आएगा और बहुत ही टेस्टी हमारे दही बल्ले बनकर तैयार होंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि हमने आज की जो ये recipe दही बल्लों की कैसे बनाई है। तो आप देख सकते हैं पूरी थाली के अंदर इसके अंदर धुआं भर चुका है, थोड़ा थोड़ा धुआं साइडों से भी निकल रहा है। बस हमें इतना ही इसको करना है। दस मिनट के करीब इसको हम छोड़ देंगे। दस मिनट हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं धुएं से पूरा टोपिया भर चुका है। अब इसको हमें क्या करना है, जब जल्दी सी एक साइड करना है और इस कटोरी को हमें बाहर निकाल देना है। तो आप देख सकते हैं मैं कटोरी को बाहर निकाल रही हूँ और बहुत ही बढ़िया और हमारी जो आसानी बढ़िया recipe तैयार हो चुकी है। तो देखिए फ्रेंड्स अब इसमें डाल देते हैं गुनगुना पानी। एक लीटर के करीब इसमें गुनगुना पानी डाल देंगे और पानी के साथ ही हम इसके अंदर हींग डाल देंगे। हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। हींग के बगैर दही बल्ले बिल्कुल अधूरे हैं। तो हींग मैंने डाल दी है। पानी को वापस से कवर कर देंगे और थोड़ी देर बाद में हम इसको जो दही बल्ले हमने बाहर निकाल के रखे थे वो सारे दही बल्ले इस पानी में डाल देंगे। तो अभी हमने सारे दही बल्ले डाल दिए हैं और दही बल्ले डालने के बाद में इस तरीके से हम थाली पे निकालेंगे और अभी आप देखेंगे कितने शानदार से, और देख सकते हैं कितने डबल हो चुके हैं हमारे दही बल्ले। और इनका पानी हम इस तरीके से निकालेंगे और इसको फिर से, अब इसके लिए जो हमें मसाला तैयार करना है वो मसाला इस प्रकार है। सबसे पहले इसमें जीरा डाल देते हैं, जीरे को और साथ में अजवाइन डालेंगे। अजवाइन और जीरा दोनों को हम अच्छा सा भून लेंगे और भूनने के बाद में इसको हमें बिल्कुल अच्छा सा भूनना है। इसका कलर हमें गोल्डन होने तक इसको भूनना है। और इससे जो हमारा जो चाट मसाला वगैरह जो भी चीज़ें हैं, नमक है, काला नमक है, सफ़ेद नमक है, काली मिर्ची है, वो सारी भूनने के बाद में हम इसमें एक एक करके डाल देंगे। अभी पहले इसको भून लेते हैं और इसके बगैर तो हमारे दही भल्ला के मसाला बिल्कुल भी अधूरा है। ये मसाला एकदम बढ़िया हमारा घर का तैयार किया हुआ मसाला है, बहुत अच्छे से दही बल्ले बनेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं इसको मैं अच्छा सा भून लेती हूँ और इसका कलर हमें एकदम गोल्डन करना है एकदम इसको। और इसे हमें कोई मिक्सी वगैरह किसी में नहीं पीसेंगे, इसे आप चकले वगैरह पर पीस लीजिए और इसका एक बढ़िया सा दरदरा सा पाउडर तैयार कर लीजिए। इससे जो दही बल्लों में बहुत ही टेस्ट आएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा स्टेप देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि हमने क्या क्या चीज़ें की हैं और स्टेप बाय स्टेप आपको हर चीज़ मैं बता रही हूँ, तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, जीरा हमारा भून चुका है हल्का हल्का सा, इसमें देखिए कुछ चटकने की आवाज़ आ रही है और हल्का हल्का इसका कलर भी चेंज हो चुका है और बढ़िया सी हमारी एकदम अजवाइन और ये जीरा भून चुका है। ये देख सकते हैं, इसका कलर देख लीजिए। गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। ठंडा होने के बाद इसमें डाल दिया सीधा जो हमारा जो हम नॉर्मल नमक खाते हैं, एक चम्मच ये हमने काला नमक डाल दिया एक चम्मच के करीब। और ये हमने डाल दिए काली मिर्ची आधा टेबल स्पून के करीब। और इसके बाद में हम इसमें डाल इनको अच्छा सा मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चाट मसाला, तो वो भी इसमें मिलाएंगे हम, इसको पीसने के बाद में मिला लेंगे, तो वो भी मिलाना है इसके अंदर और उससे जो हमारा फ्लेवर आएगा बहुत ही अच्छा आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स कितनी शानदार सी हमारी ये recipe तैयार होगी दही बल्लों की। तो उसे मैंने पीस लिया है, पीस के रख दिया। अब इसके बल्लों को हम तैयारी करते हैं, जैसे सर्व करते हैं। तो बल्ले निकाल लिए हमने और इसको इसमें डाल देते हैं। आठ से दस हम बल्ले इसके अंदर निकाल देंगे। और दही है जिसको भी मैंने अच्छा सा पहले ही फेंट लिया था, इसका दही फेंटने के लिए इसके अंदर हम दही को लेते हैं और उसको अच्छा सा फेंटेंगे, जैसे बिल्कुल एकदम क्रीमी सा उसको दही को बना लेंगे। और उसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच के करीब चीनी। अगर किसी को मीठा ना पसंद हो तो अगर आप बगैर चीनी के भी दही को बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दही का टेक्सचर देखिए, बस हमें इतना ही दही को करना है। बिल्कुल फेंटने के बाद में दही ऐसा हो जाना चाहिए और दही से पूरे बल्लों को कवर कर देंगे। दही को पूरा कवर करने के बाद में अच्छा सा इसको कर देते हैं। और उसके बाद में हम इसमें हरी चटनी मैंने पहले ही तैयार कर ली थी, तो अगर आपको हरी चटनी की वीडियो देखनी है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स उसे बनाना बिल्कुल आसान है। हरा धनिया, लहसुन, थोड़ा सा इसमें अदरक डाल देंगे, थोड़ा सा उसमें लहसुन और थोड़ा सा नमक। और ये देखिए कितनी शानदार हमारी चटनी तैयार होगी। फ्रेंड्स, हमने घर पर ही तैयार की है, तो इसे बनाना बिल्कुल आसान है। तो देख सकते हैं चटनी, इसमें ऊपर से चटनी भी डाल देते हैं। और इसमें हम डालेंगे इमली की चटनी। इमली की चटनी से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और ये देखिए इमली की चटनी हम इसमें डाल रहे हैं, ये भी हमने घर पर ही तैयार की है। और इसके बाद में हम डालेंगे इसके अंदर जो हमने मसाला तैयार किया है वो मसाला डाल देंगे, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि हमारे दही बल्ले कैसे बने हैं। तो फ्रेंड्स, अगर recipe अच्छी लगे तो वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये जो हमने मसाला तैयार किया है वो मसाला डाल दिया है। और मिलते हैं एक ऐसी ही सिंपल सी और आसान सी recipe के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की दही बड़े की recipe आपको कैसी लगी। Thank you सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ऊपर गार्निश के लिए मैं यहाँ पर भुजिया डाल रही हूँ। Thank you, bye bye.